नमस्कार, Ashoks kitchen में आपका स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने होममेड फ्रेश पास्ता नूडल्स बनाए थे। आज उसको हम चाइनीज़ स्टाइल में बनाएंगे। अगर आपने उसको पिछला वीडियो नहीं देखा है तो आप जाके देख लें, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है और उसके बाद ये वीडियो हम लोग देखेंगे। तो चलिए बना लेते हैं Homemade Chinese Noodles। अब दोस्तों बहुत लोग कहेंगे कि चाइना से टेंशन चल रही है और ये बार-बार चाइनीज़ की बात कर रहे हैं, तो मैं यही कहूँगा कि चाइना की माँ की आँख भले छोटी-छोटी होती है मगर चाइनीज़ खाना टेस्टी होता है। अगर सही मामलों में देशभक्ति दिखानी है तो आप चाइना के प्रोडक्ट बंद कर दीजिए, ख़ास करके खिलौने जो आज भरे पड़े हैं मार्केट में उनको लेना बंद कीजिए, चाइनीज़ फ़ोन लेना बंद कीजिए, बहुत असर पड़ेगा। चलिए फ़िलहाल शुरू करते हैं रेसिपी। तो यहाँ पर हमने कढ़ाई में दो टेबल स्पून तेल डाल दिया है। तेल गरम होने पर हम इसमें डाल देंगे छः सात कली लहसुन और एक इंच अदरक टुकड़ा बारीक कटा हुआ और दो हरी मिर्चें, और इसको हल्का सा सौते करेंगे, लाल नहीं करना है, बस हल्का सा सौते करना है। चाइनीज़ बनाने के लिए थोड़ा सा आपको गैस को तेज़ रखना चाहिए। तो हल्का सौते होने के बाद इसमें हम डाल देंगे प्याज। ये हमने दो मीडियम साइज़ के प्याज को लंबे टुकड़ों में काट लिया था। और अब इसी के साथ हम और भी सब्जियां डाल देंगे, जैसे ये गाजर, हमने एक बड़ी गाजर ली थी, लंबे टुकड़ों में काट लिया था। दो शिमला मिर्च है और थोड़ी सी पत्ता गोभी है, इसको डाल दिया है। अब सभी चीज़ों को हम स्टर फ्राई करेंगे, तेज़ आंच पे थोड़ा सा भूनेंगे। ये काम आपको तीन से चार मिनट करना है। सब्जियों को पकाना नहीं है, सब्जियां कच्ची कच्ची ही रहेंगी। तो यहाँ पर हमने सब्जियों को तीन चार मिनट के लिए भून लिया है। और अब इसमें हम डालेंगे नूडल्स जो हमने घर पे फ्रेश बनाए थे। पिछले वीडियो में हमने इसको बनाए थे, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया हुआ है, तो इसको हम डाल देते हैं। तो यहाँ घर पे बना रहे हैं तो बढ़िया, जितना नूडल्स उतनी सब्जियाँ, ढेर सारी सब्जियाँ। बाहर खाइए तो कभी-कभी मन खट्टा हो जाता है क्योंकि सब्जी ही नहीं रहती है नूडल्स में। तो अब इसमें डाल देंगे सोया सॉस। तो हमने दो टेबल स्पून तो सोया सॉस डाल दिया है। और अब इसमें डालेंगे एक टीस्पून सिरका यानी विनेगर। अब डालेंगे टमाटो केचप एक टेबल स्पून। अब डालेंगे थोड़ा सा ताज़ी कुटी हुई काली मिर्च, चार छः दाने काली मिर्च के।
डालेंगे ये अजीनोमोटो, एमएसजी कहते हैं इसको, वो मैसेंजर ऑफ गॉड वाले नहीं, राम रहीम वाले नहीं। एमएसजी, एम का मतलब होता है मोनो, एस का मतलब सोडियम, जी का मतलब ग्लूटामेट। एक केमिकल होता है, थोड़ा सा टेस्ट बढ़ जाता है। आजकल लोग नहीं डालते, ये कई जगह बैन भी है। तो रिसर्च और सर्वे में ये कहा जाता है कि थोड़ी सी मात्रा लेने से इसका लिया जा सकता है, और अक्सर ना लें इसको, कभी-कभी लें, खाने का टे-, में टेस्ट को बढ़ा देता है। ये टोटली आपका डिसीज़न है कि आप इसे डालें या ना डालें। तो अब इसमें डालेंगे थोड़ी सी शक्कर, बहुत ज़रा सी, टेस्ट को बैलेंस करने के लिए। इसमें डालेंगे एक टीस्पून रेड चिली पाउडर। अब इसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। सॉस में भी नमक होता है तो थोड़ा सा नमक ध्यान से डालेंगे। अब इसे मिक्स कर देंगे। ये आप सारी चीज़ें जब सॉस वगैरह डाल रहे हैं तो आप आंच को कम ज़रूर कर दें, अदरवाइज़ सब्जियां नीचे लग जाएंगी। बाकी समय आप आंच को तेज़ या मध्यम रख सकते हैं। तो इसे अच्छे से टॉस कर लें, मिक्स कर लें दो तीन मिनट के लिए। बस बढ़िया फ्रेश homemade noodles तैयार हो गया है। रेसिपी वीडियो अच्छा लगा हो, जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए। चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कीजिए। हमारी वीडियोस देखने के लिए घंटी को दबाइए, ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक कीजिए। मिलते हैं एक और रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।